बाखोदा बेवजा बावफा बेपधा इश्क के रोग को जानिये लातबा वादे और खामोशिया तुम्हारे उसों के लिए जाहे वफा मन्जर से अंजानी बेगानी बेगानी शोके सफर तेरी महर्बानी महर्बानी स्क्राइब बनाओएब मेर्फ जानि है वामोशिया एक όलुट आप घर जानि axe हो मेर्फा एक रोग धो达ए of Scottish हुआ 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 है है न है न है न है न है न है न कैसा इलहां तेरा है बरसा कैसा इलहां तेरा है बरसा कितना सुर में गाती है मेरी बच्ची माशा लाल नजर बस से बचाए वा ये बाकी के आलू इनके भी पोकड़े बना के बाहर सेंड में ले आई है ठीक है आगए रुत बरका कैसा इलहां तेरा है बरसा वाह वाह क्या कहने आपकी कुरेशी सहब वहां सहबजादी गीत काने में मस्रूफ है और यहां वाले साथ सर धुन रहें चाए पीरों भई सिर्फ चाए देखो अब से मना क्यों नहीं करते हैं किस बात से यही मुसीखी जाना बजाना वगएर और क्या तो लगी कौंसा को बाहर गारी है घर में बैठी गारी है बेज जरर शौक है उसको पूरा करने क्या होगे आप बेना बेटी का हर शौक पूरा करने चले उसको पहले तो आर्ट कॉलिज में दाखला दिला दिया और अब यह नहारे खांदान आज तक लड़कों के साथ पढ़ा है कोई मैं पढ़ों मैं लड़कियों की बात कर रहे हूं थेखो मेरी बेटी चुए नहीं यह और लड़कियों की तरह नहीं है बहुत इतमाद है मुझे उस पर तुम्हें डर है ना यह मेरी नाक नहीं कट्वाएगी सीधा साधा बिये कराते एक दो साल में पढ़ाई मुकमल होती फिर यह बेटी अपने घर को जाती इधर जाती यही तो उसका घहर है और किधर जाती नहीं बेटी बियानी नहीं है क्या हर दूसरे तीसरे रोज खांदान से कोई ना कोई रिष्टा लिये चला आता है और बाप की मरजी क्या है बड़ी सीधी साधी सी बात है ताली मुकमल करेंगी उसके बाद कोई रिष्टे का नाम ले तो ले वरना नहीं आप भी सुने माशालाओ क्या जबर दस चाना चल रहा है क्या गारी है आपकी बेटी इमान से अधिया लो भाई आगे गरम गरम पकोड़े और साथ में चटनी भी है खाओ भाई खाओ अरे बुआ अरे बुआ सलामत रहो लेकर इतने कम पकोड़े भाई यह तो खाए आप बेले दूसरे बन रहे पिर गरम गरम लेकर आप अरे बन गरे था बन गरे था था नेक्यू आपकोड़े हैं और हम आपका गाना भी सुन रहे है अधाब अधाब शुक्रिया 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 बैठा तुम यह कुछी करती लेना तर्दारी ना सीखना होना तो यह चाहिए था कि पकोड़े तुम तलतिंग जब बुआ के हाथ मुझे पकाने की क्या थूरत है आगे जाके ही राग ठुमनिया पेंटिंग साम नहीं आएंगी पकोड़े काम आएंगे हाँ पक्का ममों जब मैं बनान का पकोड़ा रोष अटम होगी भाई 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 भार गली तक पकोड़े की खुश्बू आ रही है अर्शित मिया में ते यहने पेना पैठ जाना पहुंगे पाई अर्ण पड़ने पुश्बू आ डे पोडिया घर डे अटके सुए इन आपे अपा होगा एँ वहा ना भी है पड़ना चाहिए तुम्हें पड़ना चाहिए तुम्हे टेस्ट लोगी मैं बतारी हूं देखते हैं हम मेरे पपार कुछ सिंब है अज एग सिंब है कहाने दूको लेका ही नो नहीं सेसेटों स कुछ भुंगे कंव होंगी दूसरी पंड़ेज केट इस फटो खाँ है रशीद आपा डिंटे की अशादी रही कुरें, अजी है का इस अफ़ा वो तो बताओ रशीदा अपा के बेटे की शादी कैषी रही? अच्छी रही? तो में सब पोच रहे थे? क्यों? मेरा क्यों पूच रहे थे? पता तो था, एक तो दुसरे शहर में शादी और भर वो भी तुम्हारे सुसराल की? मैं कैसे जा सकती थी वाला, मेरा क्यों बूचा, बूजो तो जाने, नहीं भई मैं नहीं बूच सकती, तुम्हारा सुसराद तुम ही जानो, पता क्या है, पूरे खांदान में सल्मा की गुम्य मची होंगे, अच्छा, किस सलसले में, अरे भूल गई, वो जो उसने आर्ट कॉ मुझे जाना मौएंगे, जसे भई एक बात है, आपके सल्मा है, बड़ी टेलेंटी, अच्छा सफिया, मुझे तुमसे जरूरी बात करने, फिर को रिष्टा लाई हो सल्मा के लिए, अरे सुनो तो, इस दफा मेरी नहीं खुद मुझे भेजा है, उनका नड़का तो तुम सल्मा के रिष्टे के लिए क्या रखा है, लेकिन सच्छी बात यह है कि मेरा अपना दिन अपने नंग के वेटे की तरह भई, क्या करें, हमारा तो यह रोस का काम है, अभी कल वो आस्मा ही थी, दो तिन रिष्टे तो वो दे गई है, तो फिर कुफ्राने नेमत क्यों कर रह कि नहीं बेटी को आगे पढ़ाएंगे बस, अच्छा तो फिर ऐसा करो, मंग नी कर दो, और मेरी नंग तो इंतिसार करने पर भी राजी है, क्या करूं मैं नहीं माप, उसके अबबा ने बस यही जद लगाई गी, जब तक सल्मा की तालीम मुकमल नहीं होगी, उसके रिष चलो, TK अखरो, TK मेरा बद्रा लेगा श्री पूर भाइन को शका फिकर ना कर दो देख जा रहा है, मैं बच चलो अचा ज़ता लगा तो अचा ज़ता था लगाई मैं आती हूँ अच्या ओ मैं को मुझे लगता जादा लगई उठो यार सल्मा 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 क्या हो तुम्हें गेंद बाजी की सल्मा जोहेब क्या देख रहो यार नजर भी आरा जो सिक्टरों से किसे को बुला कि लो यार इसके अबू को फोन करो जल्दी बताओ सिक्कू पुडी दे गई कामी जोहेब जल्दी आओ सल्मा सल्मा क्या हुआ है प्लीज सल्मा उत्वो सल्मा सल्मा तुम ठीक हो क्या हुआ ने यार वो बहार लड़के क्रिकेट खेल रहे था उनने शॉर्ट लगाई तो गेन सीधा आके तुमें लगा इस्पेंसरी लेकर गया है वोश आगया तो टीक है औरना हस्पताल लेकर जाएंगे नहां करियाद हस्पताल हस्पताल कातलाना हमले का मुकदमा चलेगा तुम पर याँ बात कर रहे या जो है एक शोहरे वोश रावे से बच्के ही तुमेह यहां आठ स्कूल में आया था याई मेडिकल कॉलेज हो परड़ा था कातलाना हमले के बारे में तुमें भाब में भी नहीं सोच सकता वैसे फोन तो करवाया था उंकल को मेरा खैल अब तक तो पहुंच जाना चाहिए था लिस्पेंसरी बाले को बुलाओ यहां पर तो कोई ही नहीं उसको देखने के लिए मेरी बच्ची को इतनी सख्स चोट लगी कि वो बेहोश होगी और आपके कॉलेज ने को एक्शन नहीं देलिया कॉलेज के डॉक्टर ने उसी वक्त उसे चक कर लिया था कोई बहुत सीरियस चोटने लगी वो सिर्फ सद्मे के बज़ए से चंद लमों के लिए बेहोश हो गई थी अब प्लीस तश्रीफ तर रखिए अबस लड़के को बुलवाईए मैं देखना जाते हूँ यह कौन है इसको मिलों को लड़के क्रिकेट खेल रहे थे तफाकन बॉल सल्मा को लग गई अच्छा लगता है चोट इतनी जादा नहीं लगी शौक जादा लगा कोई बात नियार घर जाएगी तो ठीक हो जाएगी तुम्हारी इसके अबू से बात हो गई थी ना हाँ जब मैंने अंकल को बताया कि सल्मा को चोट लगी है अंकल बहुत जादा परिशान हो गए थे जाहरा यार सल्मा बहुत लाग ली है उनकी अच्छु ये डर लग रहा है कि इस लोर्की को कॉलेज से ना निकल बाउती नए यार कॉलेज से क्यों निकल बाएंगे कालेज प्रेमिसेज में क्रिकिट खेलने की इजाज़त है अकॉर्डिंग टू दे रूल्स जी नहीं इजाज़त नहीं है यही रवई है जिसकी वज़े से ऐसे हादसात होते हैं अगर स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाए तो किसी की मजाल ना होके ऐसी हरकत करें कुरेश साथ यह एक आर्ट कॉलिज है कोई मिलिटरी केम्प नहीं है लेकिन आप यकीन की जाए कि डिसिप्लिनरी एक्शन जरूर लिया जाएगा आप बिलकुल फिक्र ना करें अब उस लड़के को बलवाईए मैं उससे खुद बात करना चाए जी सर किस लड़के की बॉल बीबी को लगी थी सर पाता ने जा के पता करें और अगर जहां भी वो है उसे बुला के फॉरन लाएं ठीक है सर बेटा सच में दुआ करके उसको होश आ जाए होश आ गया थो ठीक वरना ना डॉक्टर बन सकेगा ना तो आर्टिस बन सकेगा तुम लोग इधर बैठे हो दर प्रिंसिक्वल का पिया तुम लोगों को ढूंड रहा है मंझेश सल्मा को डाउटर के पास लेके जाना है प्लीज उस लड़के गुजरे जल्दी से बला लाएं तो इसा प्लासिज हो रही है और सकता है कि वो सकता है कि वो क्लास में हो जैसे पियन ढूंड लेगा ले आयेगा मेरी बच्ची भार तकलीफ में बैठी मेरा इंतजार कर रही है आप बेफिक्रों के जाएए मैं इसे डिसिप्लिक ग्राउंड पर हैंडल कर लुगा मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपके कंसर्न को पुरी तरह जहन में रखा जाएगा प्लीज यह आपका जो बॉर्ड है उसके इंदर मेरे बहुत करीबी दोस्तें बारी साब मैं उनसे भी बात करूंगा कि लड़के को एक स्पेल करें मुझे मुझे यकीन है कि बारी साब से बात करने के बिलकुल जरूरत नहीं पड़ेगी मैं खुद इसको हर्त तरीके से हैंडल करूंगा और आप मुतमईन हो जाएंगे शुक्तिया ये आए जब यूँ परिशान हो रहा है? मैं तेरे सात्तमू हो मैं शुबाले पकड़े बच्चू, पेशी है, चलो मेरे साथ, मैंने तो कुछ भी नहीं किया भई, उने कुछ नहीं किया ना, एक प्रिंसिपल को बता ना, आजो, चलो, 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 करें, छुट कर लका ना, मैडिकल कॉलिज छोड़िक आए हो, जी सर, मैडिकल कॉलिजच, चोड़ पर चुढ़ के आए हो, जी सर, गुट को करना कि आए हो? रेक्ट खेल म्या ने ओ, सर, मुझे आवाज दो है थे नहीं श्यक नहीं और उंचा बोलो, च्या बना या हो इस कॉ रहा है क्रिकट खेलने की। नहीं सिर। कॉलिज की बिल्डिंग को नुखसान पहुंच सकता था। किसी स्टूडन को नुखसान पहुंच सकता था। बलके किसी स्टूडन को नुखसान पहुंच गया है। और वो स्टूडन तुम हो। जो लड़की तुम्हारी गेंद लगने से बेहोश हुई थी, उसके वाले शदीद गुस्से में हैं, कॉलिज से निकलवाना चाहते हैं तुम्हें, नहीं सर, ऐसे कैसे हो सकता है, मैं तो पहले ही मेडिकल कॉलिज छोड़के आया हूँ मैं और कहा जाऊंगा, यह तुम्हें क कॉलिज के कॉरीडोर में चक्के लगाने से पहले सोचना चाहिए था, वो हाइस्ट अथॉरिटीज को इंवाल्व कर रहे हैं, उनकी बेटी को खतरनाक चोट लग सकती थी, उसकी आँख फूट सकती थी, सर फट सकता था, कौन से मेदार होता, तो अब कैसी है भुसर? तु कॉर्ण से गाँ यहाँ अच्छाए जैसे गमार लोग पढ़ते हैं तो जोर से गेंद मारा मेरी बच्ची अच्छा रखाए अजाज़ा फिकर की बात नहीं है, ओपरी चोट है तो कैसी जीब बाते करते हैं ऑपरी चोट चोट नहीं होती क्या तो को फिकर ही नहीं है? क्यों नहीं फिकर भई दफतर से गया हूं जाके इसको कॉलेज से इस वक लेकर आया हूं तो मुझे बताओ डॉक्टर ने क्या कहा है यह तो मुझे कभी भी कुछ ठीक से नहीं बताता तो यही काया जब बात गया है तो मैं कल खुद कॉलेज जाओंगी और प्रिंसिपल से बात करो मैं प्रिंसिपल के पास गया था उसने का डिसिप्लिनरी एक्षिन लेगा अरे खाक एक्षिन लेंगे मैं तो प्रिंसिपल से पूछना चाहते हूं को खुदाना खस्ता मेरी बच्ची को कुछ हो जाता तो कौन जम्यदार होता लो बाई कॉलेज वालों के शामत आ मेरी बारी में तो कोई सदमानी हो आपको लड़कों की खैर होती है अच्छा क्यों मैं सौतेला हूँ या मुझे पड़ोशी से उठा के लेकर आए थे आपा बड़ी सागी है आपकी मेरी तो किसी को फिकर ही नहीं आपे तो ना खेला कर ना तो फुटबॉल वो भी तो नही पड़ी है ना निशान मैं तो वैसे इसको लड़कों के साथ पढ़ाने के खिलाफ हूँ बतानी कैसे कैसे जंगली गरों से उठकर आ जा जाएगा वक्ती है दो तीन रोज की बात है और क्या तो बस अब तुम दो तीन दिन कॉलिज नहीं जाओ दो तीन दिन क्या करूंगी मैं खबर दार मैं तो मैं यहां से हिलने मी नहीं दूंगी अब आप कहा जा रहे हैं दफ्तर वापस जा रहा हूं तुमारे लिए कुछ लेता हूंगा इतने रोज हो गए मैं आपको टेप रिकॉडर दिया है हाँ ले आट से लेकर आना है और राइए मेरे ले ले भी कुछ उचित लगा परेशान ओ इंव उट यहां टोड़ा से अराम से चो चो मैं दबादे टेनी इने आयायायायाय दुबाने से जाड़ाएचा या सिकू खाले यार कब तक ऐसे वो दास बुल-बुल की तरह बैठा रहेगा फूब नहीं लिख रहे यार या माना तेरी परिशानी बढ़ी है लेकिन खाना ना खाके तेरी परिशानी दूर हो जेगी क्या लोग मुझे कॉलिज से निकाल रहे हैं ना कर यार जही कह रहा हूँ मुझे लड़की जिसको गैन लगी थी ना उसका बाप बहुत पहुंच वाला है प्रिंसिपल साब कह रहे हैं कि मुझे एक्सपेल करते हैं यार यह तो वाकी बड़ी टेंशन वाली बात हो गई मैं हूँ ही बड़ा बदकिसमत बचोंने बीस मुरबा जमीन थी हमारी पैसे की बड़ी रेल पेल देखिया मैंने तो बड़ी अच्छी बात है इसमें बदकिसमत ही कहा से आई अब आके मरने के बात चाचा ने सारी जमीनों पे कबजा कर लिया कुछ भी नहीं बचा अमा के पास बस दो किले जमीन दो किले बचार भैसे चार भैसे मा को बड़ा शौक था कि मैं डॉक्टर बन जो मेडिकल बढ़वाने के लिए सारी भैसें, जमीने सब जेबर बेश डाले किसी तरह में लाओर आके डॉक्टर बन जा और तू मेडिकल कॉली छोड़कर यहां आ गया नहीं पढ़ सकता था या डॉक्टरी तौईयों की बूसे चक्कर आते था मुझे पहली दफ़ा डेड बोडी देखी ना तो बेहोश हो गया था तो जो अंदाजा निया किस तरह खुदा खुदा करके मैंने वो वक्त गुजा रहा है अपना माँ तुरी माँ को बता है कि तुने मेडिकल कॉली छोड़ दी बहुत रोई लेकर उसको पता था मेरा मसला क्या है बच्पन से सिर्फ पेंटिंग्स करता था तस्मेरिया बनाता था मट्टी के गरोंदे बनाता था कुछ नहीं कर सकता मैं इसके लावा और अगर अगर अब तुझे यहां से निकाल दिया तो अरज देगी उदा ना करे यार कैसी बाते कर रहा है दुन्या में लोगों के बता नहीं कौन कौन रिश्टार होते हैं मेरा तो मेरी मां के लावा कोई भी नहीं है यार अगर नेरी वजह से अगर उसको कुछ हो गया ना तो दिल छोटा ना कर सब ठीक हो जाएगा कि अई ऐसा क्या लगया इस अनधि में जो इतना गौर से देख रही है मैं पूछ रहा हूँ ऐसा क्या लगा इस पौदे के अंदर यह रिसर्च कर रही है इस पे सोच रही है यह इसे पेंट करूँ अरे पेंट करना है तो इस शाकार को करिए वाफ क्या सूरत है क्या हुसन है सुभान अलो यह साथवानों के दरफ का है ना जी बिलकुल यह खादिम भाई से तोड़ के लाया है खास आपके लिए जो मज़ा मुरूद को तोड़ के बलके नहीं चोरी करके खाने में है ना वो खरीद के खाने में नहीं है पत्तमीज शरम आती है तुमें मुझे साथ क्यो नहीं लेके गए मैं अपना खुद चुरा के खाती अच्छा और अगर गिर जाती ने तो मेरी शामत आजाती एक चोटी सी चोट लगने पे इतना बड़ा हंगामा हुआ है और अगर हड़ी वड़ी तूट जाती तो मैं तो गया था काम से वो तो मैं अबबा ऐसी परेशान हो जाते हैं तो मैं ठीफास चूट तो में एह को तो यह था हुदो एहց जाना पारेशानी तो वह सब क्या था वो हुआ कुछ ही हुथा कि मैं शौक में आगे तो अब कुछ सोचो बंद अपनी धुन में जा रहा और एक बॉल आके आपको हिट होती तो थोड़ा तो आप शौक में आते हो ना इसलिए कै दो मैंसा क्रिके खेला करें अगर आज बॉल को कैच कर ना तो ये सब कुछ ना होता चोड़ो क्रिकेट पर खेलेंगे तु मारे साथ अरे खेल क्या लेंगे अभी चलते है ना, मेरा मैच है वैसे भी तो मैच खेले जा रहे हो? हाँ तो तेस्ट की तैयारी कौन करेगा? आपा देखो पढ़ाई का नाम मत ले ना, मैं अपना खुड़ा पूरा कर चुका हूँ अर्शद अरे बापस आगे पढ़ लूँगा ना, सुना भी दूँगा सब कुछ मैं रिटन टेस्ट लूँगे मैं बता रही हूँ वो हम उसी टाइम देखेंगे अहाँ अब आपा को बताऊंगी उसी टाइम देखेंगे टाइम पाना उंजे ले ना योर तर्न माई टर्न है ओके माई टर्न क्या सोच रहे अबबा चले ना अरे अरे सोचने तो जो इता सोचे कि तो अब सुबह हो जाएगी गेम खत नहीं होगी अच्छा चलो पर ये ये जान बूच का तुमसे हारते हैं अरे ये क्या बात हुई अच्छा थेलती हो तभी तो हरा देती हो अबबा को पूरे डिस्ट्रिक के चेंपियन रहे तुमारे अबबा और अब मैं चेंपियन ओ ये देखे चेकमेट हुहु जवाके भी चेकमेट हो गया हार के? हार के? हार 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 के तुम्हें चेंपियन बनाए कुछ भी कहें अम्मी अबबा हर बार हार जाते हैं दस गेम्स खिल चुके ना एक बी नहीं जीते हैं क्या बतार तुमारी जीत मुझे अपनी जीत लगती हो तुमारा जीतना मुझे पसांदातो ऐसा है तो टाइम से हार जाया करें इतना थकाते क्यों है तुम्हें मज़ा नहीं आएगा अच्छा ओके तो अगली मरतबा मैं आपसे हार हुई फिर मैं देखूंगी किसे से हार के जीतने का मज़ा कैसे आता है हाम अगर उसके लिए महबद का जजबा होना शत है ये भी है क्यूंके महबद के बगहर इसार नहीं क्या मतलब आपका के मुझे अभ्भा से महबद를 है मेरे ये मतलब नहीं है मैं तो ये कह रही हूं कि तुम्हारे अभभा की महबद म्हो गहराई है जब मुहबत ईसार का जजबा अख्तियार करना दी है नेंद आ रही है बेटी को है सुबो कॉलिज जाना और पिर जीत के बाद जो नेंद आती है उसका मला एकुछ और है कॉलिज क्यू जाना है इतनी टकलीफ अठाई तुमने ढो तें दिन तक कॉलिज नीज नीज जाना बस इन दीन तो हो गए है मैं ठीक हूं मुझा बुती तकलीफ नीज नीज ने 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 थुमारी अम्यी करते है बिलकल ठीक कि एडिक हैई है तो ती दिन ना राम किरो कुछ नहीं होता अबा, कल मेरा कॉली जाना बहुत इंपॉर्टन है, प्रीज जाने दे मुझा अचा पेरे टियात रखना, एमी गर्जन नहीं जुरू जरू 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 ना एमी थोड़ी बेतर है, तैंक यू कुछ नहीं मुझे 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 तुमने एक बात तो पुछी में क्या? बला क्या? क्या क्या? अमने क्या मंगा सा? मेरा टेप रिकोरडर क्या है? बड्रूम वoo, ठैंक यू लोइर कोहाँ अराम से, अराम से, चले दूँ है क्या है गजम से, पाद किया है Гाल है ऑक्य बाइ गुटनाइट गुटनाइट तिहान से? हार तो गें हम, क्याई बलोगी हाँ हाँ, बिलकुल, अरे मैं तो पानी भी रखके आई थी उबलने, मैं भी लेकर आए क्या बनारी हें बूअ, हलीम, अब तुम्हारी तबियत कैसी है, ठीक हूं., आप नहीं आई ना मुझसे मिलने, अरे खाली हाँ, कैसे आई तुम्हारी आया इाधत के, कुछ बना रही थी तुम्हारे लिए, क्या, क्या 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 बोले ना, बुजो तो जाने, कोई वाला हलवा हम खीर क्या अबुआ बताएं ना तंग करती हैं आप अज़ देखोगी ना तो बस खोशी से निहाल हो जाओगी अज़ अज़े बड़ी महनस किये मैंने मेरा दृबटा है किता खुब सूरत हुए किरन कहां से लिया अपने इसब कुछ मैंने खुच किया है गोटे और किरन की तो मुझे बहुत पहचान है थैंक यू बहुत अज़ना मैं आपको थक जाती हूंगे आपैसा ना कहो तुम्हारे किसी काम से मैं थकी हूं आज तक अज कि भी तूह पता है अप्रेम्ने मेरा घचत्टापटी वाला गारा रातो राता बना धादा है वह बनादी है वाव भाव अची है तोचित पाझे एंकिस पाझे अन्ग्याथ अग्य। वाय लग्यादया तरह मुझे रख्कियाती हो तै यह मैंगुज में आके खानी बनी रखिया हूँ अप्साइड़ी है अरे शंबले शंबले के तरफ गो जाए का फिर देख जिगर इस तरह उदास बैठे रेंट से ना मसेले का हल नहीं निकलना तुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा कोई तरकीब सोच तुझे नहीं लगता कि अगर मैं दो तें दिन कॉलिज ना जाओ तो यह मसला खुद भाखुद ही हल जाएगा हाँ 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 कैसे मसला हल हो जाएगा अमीर बाब की बेटी है वो उसने ना बड़ा मसला खड़ा कर दिया कॉलिज में देख तुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा अर बता फिर क्या कर तो एक काम कर तो एक दर्खास लिख दर्खास हाँ और वो सारी बाते लिख उसमें क्या सारी बाते कोई जो उस दिन तुने मुझे बताई थी वो तेरे चाचे ने जो जमीनों बे कबजा किया और तेरी मा के वो दो चिल्ले किल्ले हाँ किल्ले भेंसे बेज़के तुझे पढ़ाना यह सारी बाते लिखना उसमें अपने घल्ती की माफे लिख और दर्खास करके तुझे कॉलिज से ना निका ले अल्ला लाख हैसलना दर्खास लिखता हूंगा लिख अभी लिख यह यह बगा लिए निग इसमें से मत पढ़ना यार बहुत महिंगी स्केच्च भूक है जल मैं तुझे सवाल आगे देता हूंगा यहां से मेरे दूबी का इसाब लिखा भूना का ने दर्खास्त दर्खास्त बनाम प्रिंसिपल साब प्रिंसिपल साब मुद्बाना गुदारिश नहीं दर्खास्त बराए नाजाइज बेदखलिय कॉलिज नाजाइज बेदखलिय कॉलिज क्या जुमला दिया है? लिक तर्खास पराहे नाजाइज पे तखली है कॉलिज मौदबाना गुजारिश है के फिद्वी की माँ की परिजान पर बनी वे तखना कि रहा है फिद्वी की माँ की दो किल्ले जमीन तीन अदद भैंसे नाइस पेंटिंग हेए एक्स्कूज में, असलाम लेकूम, आप शायद वही हैं जे नेकल चोट लगी थी, जो, मैंनम हनीफ है और मैं सिकंदर का दूसरी, सिकंदर का दूसरी, सिकंदर? सिकंदर अलताफ, वो कल क्रिकेट खेल खेल थे ना, उसे का शोट लगा था अपको, जो, मैंसे, मैं आपसे रि क्यों? ऐसे बत्यजीब लोगों को तो कॉलेज भी नहीं रहना चोगी नहीं, उनका निकल जाने है अच्छा है, देखे, मैं आपकी तकलिफ का अंदाजा कर सकता हूं, आपकी जगे कोई और होता शाइद वो भी यही करता लेकिन वो बत्यजीब नहीं बड़ा लड़का है गरीब घर का बच्चा है, उसकी मान नहीं अपना सारा जेवर बेच कर उसके कॉलेज की फीस भरी है, और अक्यों किसम सच माने ना अगर, तो एक सचा आर्टिस्ट है, मेडिकल में अडमिशन हो गया था उसका, तीनों आवा गुजार के आया है, लेकिन नहीं, कुछ नहीं सका, और आर्टिस्ट के लावा कुछ बनी नहीं सकता, तो सारा मामला आपके हाथ में है, और अगर अगर अब उसके कॉलेज से निकाल दिया गया ना, तो उसकी जो बेवा माँ है ना, तो था मर जानी है, अला ना करो, स्टूपिब बातनी को, दर असल वो खुद भी कलके बाके पर नहायत शर मिलना है, आप से माफी मांगना चाहता है और आप आप से माफी मांगतू उसके से ही, प्लीज खुदा के उससे माफ कर जाए, प्लीज, यह तर्कवास के लिए आप से लिए, आप से लिए, क्लảo, क्लाप! अंद्यों आप मैं अंद्या हूँ अंदर से आप आ रिये हैं मैं देखके चलना चाहिए यार नज़र आता नहीं आर्ट कॉलिजें पढ़ने आ जाती है क्या मतलब इस बात का? मतलब ये है कि अगर इतनी नजाकत है आप लोगों में तो अराम से घर जाके बैठी है ना यार क्या होगे? क्यों आ जाती है आप आर्ट स्कूम ले पढ़ने के लिए? ना आप लोगों की जिन्दगी खराब होगी ना हमारी स्कूम से बैठें घर में क्यों के में क्रीनो